दूर एक घने जंगल में, जहां हरियाली छाई रहती थी और पक्षियों की चहचहाहट से गूंजता था, बंदरों का एक बड़ा समूह निवास करता था। इस समूह में बंदरों की अनेक प्रजातियां थीं, जो विभिन्न आकारों और रंगों में थीं। उनकी चपलता और चंचलता से पूरा जंगल जीवंत हो उठता था। इसी समूह में एक बंदर था, जिसका नाम बंटी था। बंटी की खासियत थी उसकी चतुराई और चालाकी। वह अपने समूह के बंदरों में सबसे अधिक बुद्धिमान माना जाता था। उसकी आंखें हमेशा चमकती रहतीं और उसकी पूंछ हमेशा उत्साह से फड़फड़ाती रहती। बंटी की चालाकी के किस्से न केवल बंदरों के समूह में, बल्कि पूरे जंगल में प्रसिद्ध थे। बंटी की चालाकी का एक उदाहरण था जब उसने एक भूखे शेर को अपनी बुद्धिमत्ता से बचाया। शेर ने बंटी को खाने के लिए दौड़ाया, लेकिन बंटी ने चतुराई से शेर को एक गड्ढे में गिरा दिया। इस तरह उसने न केवल अपनी जान बचाई, बल्कि शेर को भी एक सबक सिखाया। बंटी की चतुराई के चर्चे जंगल के हर कोने में थे। वह अपनी चतुराई से न केवल अपने समूह के बंदरों को, बल्कि जंगल के अन्य जानवरों को भी हैरान कर देता था। उसकी चतुराई और चालाकी के कारण बंदरों का समूह जंगल में अपनी एक विशेष पहचान बना पाया था। उस विशाल जंगल में, जहां पेड़ों की ऊंचाई आसमान को छूती थी और नदी का पानी चंचलता से बहता था, एक सुबह कुछ असामान्य हुआ। जंगल के निवासियों ने देखा कि एक नया बंदर उनके क्षेत्र में प्रवेश कर रहा था। उसकी चाल में एक अजीब सी दृढ़ता थी और उसकी आंखों में एक अनोखी चमक। उसका नाम था गोपू। गोपू की मजबूत बाहें और चौड़ी छाती उसकी शक्ति का प्रमाण थी और उसकी तेज नजरें उसकी बुद्धिमत्ता को दर्शाती थीं। गोपू ने जंगल में अपने कदम रखते ही अपने आसपास के वातावरण को सूक्ष्मता से निरीक्षण किया। वह जानता था कि नए जंगल में समायोजित होने के लिए उसे अपनी बुद्धिमत्ता और शक्ति का सही इस्तेमाल करना होगा। लेकिन गोपू को इस बात का अंदाजा नहीं था कि जंगल के बंदरों के समूह में पहले से ही एक चालाक बंदर का राज था, बंटी। बंटी ने गोपू को देखते ही समझ लिया कि वह एक असाधारण बंदर है। बंटी के मन में गोपू के प्रति एक तरह की उत्सुकता जागी। उसने तय किया कि वह गोपू को अपना मित्र बनाएगा। बंटी ने गोपू के पास जाकर उससे मित्रता का हाथ बढ़ाया और उसे जंगल की सैर कराने का प्रस्ताव दिया। गोपू, जो नए दोस्तों और नई जगहों को जानने के लिए उत्सुक था, बंटी के प्रस्ताव पर खुशी से सहमत हो गया। इस तरह बंटी और गोपू की दोस्ती की शुरुआत हुई। बंटी ने गोपू को जंगल के विभिन्न हिस्सों में ले जाकर उसे जंगल के नियमों और रहस्यों से परिचित कराया। गोपू ने बंटी।
बंटी ने गोपू को जंगल की विविधता से परिचित कराने का निश्चय किया। वे घने पेड़ों के बीच से गुजरे, जहां परिंदों की चहचहाहट गूंज रही थी, और नदी के किनारे जहां पानी शांति से बह रहा था। बंटी ने गोपू को जंगल के नियमों की जानकारी दी, जैसे कि कैसे जंगली फलों को चुनना है, कौन से पौधे जहरीले होते हैं और कैसे अन्य जानवरों के साथ सामंजस्य बिठाना है। गोपू बंटी की बातों में इतना खो गया कि उसने बंटी को अपना गुरु मान लिया। लेकिन बंटी के मन में कुछ और ही था। वह गोपू की शक्ति और बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल अपने लाभ के लिए करना चाहता था। उसने गोपू को जंगल के गहरे रहस्यों की ओर ले जाने की योजना बनाई, जहां उसकी असली परीक्षा होनी थी। बंटी ने गोपू के सामने एक चुनौती पेश की, जो उसकी चालाकी से भरपूर थी। उसने गोपू को जंगल के उस हिस्से में ले जाया जहां एक विशाल पेड़ खड़ा था, जिसकी शाखाएं रसीले फलों से लदी हुई थीं। बंटी ने गोपू से कहा, देखो गोपू, यह पेड़ हमारे जंगल का सबसे ऊंचा और फलदार पेड़ है। अगर तुम इस पर चढ़ सको तो यह साबित हो जाएगा कि तुम वाकई में शक्तिशाली और बुद्ध। गोपू, जो अपनी शक्ति और साहस पर पूरा भरोसा रखता था, बिना किसी हिचक के उस पेड़ पर चढ़ने लगा। वह तेजी से पेड़ की एक एक शाखा को पकड़ता गया और ऊपर की ओर बढ़ता गया। जैसे ही वह पेड़ के मध्य भाग में पहुंचा, उसने देखा कि फल वास्तव में बहुत ही रसीले और ताजे थे। उसका मन फलों को चखने के लिए ललचा उठा, लेकिन बंटी के मन में कुछ और ही चल रहा था। उसकी योजना में गोपू को इस पेड़ पर चढ़ाना तो केवल एक भाग था, उसकी असली योजना तो गोपू को एक परीक्षा में डालना था, जिससे वह गोपू की बुद्धिमत्ता और चतुराई को परख सके। बंटी ने गोपू को इस पेड़ पर चढ़ाकर उसकी निगरानी करने का निश्चय किया, ताकि वह देख सके कि गोपू किस प्रकार से चुनौतियों का सामना करता है। गोपू ने जैसे ही पेड़ की ऊंचाइयों को छुआ, बंटी ने अपनी चालाकी का खेल शुरू किया। उसने चुपके से पेड़ के नीचे एक बड़ा जाल बिछा दिया, जिसे उसने पत्तियों और टहनियों से ढक दिया ताकि वह दिखाई न दे। बंटी का मानना था कि जब गोपू फल तोड़कर नीचे आएगा तो वह बिना सोचे समझे सीधे जाल में फंस जाएगा और फिर बंटी उसे जाल से निकालने का नाटक करते हुए सारे फल अकेले खा सकेगा। बंटी ने यह सोचकर एक खुशी की सांस ली कि उसकी चालाकी से गोपू को कोई शक नहीं होगा। लेकिन उसे क्या पता था कि गोपू भी कोई साधारण बंदर नहीं था। गोपू की बुद्धिमत्ता और सजगता उसे जंगल के अन्य जानवरों से अलग करती थी। वह जानता था कि जंगल में जीवन एक खेल है और हर खेल में सतर्क रहना जरूरी है।
इसलिए जब वह पेड़ से नीचे उतरने लगा तो उसने अपने आसपास के वातावरण को बहुत ध्यान से देखा। गोपू ने पेड़ से नीचे उतरना शुरू किया। उसकी नजरें चौकन्नी थीं। उसने देखा कि जमीन पर कुछ असामान्य है। एक जाल बिछा हुआ था जो पत्तियों से ढका हुआ था। उसे एहसास हो गया कि बंटी ने उसके साथ धोखा किया है। गोपू के मन में बंटी के प्रति विश्वास टूट गया, लेकिन उसने घबराने के बजाय तेजी से सोचा। उसने अपनी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल करते हुए एक योजना बनाई। उसने जाल के ऊपर से एक लंबी छलांग लगाई और चकमा देते हुए सुरक्षित नीचे उतर आया। बंटी जो जाल के पास छिपकर गोपू के फंसने का इंतजार कर रहा था, उसकी आंखें फैल गईं। गोपू ने बंटी को देखा और मुस्कुराते हुए कहा, बंटी, जंगल में चालाकी करने से पहले यह सोच लेना चाहिए कि सामने वाला भी शायद चालाक हो सकता है। और इस तरह गोपू ने बंटी को एक सबक सिखाया। गोपू ने बंटी के सामने खड़े होकर उसे एक गहरी नजर से देखा। उसकी आंखों में निराशा की एक झलक थी, लेकिन साथ ही साथ एक दृढ़ संकल्प भी था। उसने बंटी से कहा, बंटी, तुमने जो किया वह ठीक नहीं था। बंटी ने गोपू की बातों को सुना और उसके चेहरे पर पछतावे का भाव आ गया। उसने अपने सिर को झुकाया और गोपू से माफी मांगी। मैंने जो किया वह गलत था गोपू, बंटी ने कहा। मैंने तुम्हारे साथ धोखा किया और तुम्हारी दोस्ती का अपमान किया। मैं वादा करता हूं कि आगे से मैं कभी भी ऐसा नहीं करूंगा और हमेशा सच्चाई और ईमानदारी से रहूंगा। गोपू ने बंटी की बातों को सुना और उसे माफ कर दिया। उसने बंटी को गले लगाया और कहा, हम सभी गलतियां करते हैं बंटी, लेकिन उनसे सीखना और बेहतर बनना ही असली जीवन है। इस घटना के बाद बंटी और गोपू ने एक नई शुरुआत की और जंगल में एक दूसरे के सच्चे दोस्त बनकर रहे। उनकी दोस्ती ने जंगल के अन्य जानवरों को भी एकता और सहयोग का महत्व सिखाया। उस अनोखी घटना के बाद बंटी और गोपू की दोस्ती ने एक नई दिशा ले ली। उन्होंने न केवल एक दूसरे के प्रति सम्मान और विश्वास की भावना विकसित की, बल्कि जंगल के अन्य जानवरों के लिए भी एक मिसाल कायम की। उन्होंने जंगल में एक साथ मिलकर रहने का फैसला किया और अपनी चालाकी और बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल सिर्फ अच्छे कामों के लिए करने का वादा किया। बंटी और गोपू ने जंगल में एकता और सहयोग की भावना को बढ़ावा दिया। उन्होंने जंगल के छोटे जानवरों को खतरों से बचाने के लिए योजनाएं बनाईं और जंगल की सुरक्षा में अपना योगदान दिया। उनकी चालाकी अब जंगल के लिए एक आशीर्वाद बन गई थी और उनके कारनामे जंगल के हर कोने में प्रसिद्ध हो गए।
बंटी और गोपू ने जंगल के बच्चों को जीवन के महत्वपूर्ण पाठ सिखाए। उन्होंने उन्हें बताया कि कैसे चालाकी और बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल सही तरीके से करना चाहिए और कैसे एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। उनकी kahaniyan और सीख जंगल के जीवन का एक अभिन्न अंग बन गईं और उनकी दोस्ती जंगल की एक अमर कहानी बन गई। इस तरह बंटी और गोपू ने न केवल अपने बीच की दोस्ती को मजबूत किया, बल्कि जंगल के सभी जीवों के बीच एकता और सद्भावना का संदेश भी फैलाया।